नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे drop down menu using H T M L, C S S and JavaScript. तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे dropdown शो हो रहा है, यहाँ पे यूट्यूब क्लिक करते हैं तो हमारे पास dropdown की सारी आइटम्स हमें शो होगी। इंस्टाग्राम सेलेक्ट किया तो यहाँ पे हमारे पास dropdown में इंस्टाग्राम सेलेक्ट हो गया और नीचे एक्टिव में भी इंस्टाग्राम आ रहा है। गिटहब सेलेक्ट किया तो हमारे पास गिटहब आ गया एंड नीचे एक्टिव में भी गिटहब आ रहा है, लास्ट में यूट्यूब। तो इस dropdown menu को हम बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन कर रखा है drop down menu. First of all हम बना लेंगे index dot H T M L, C S S के लिए बना लेंगे styles dot C S S and JavaScript के लिए बना लेंगे script dot J S. Index dot H T M L चलते हैं, यहाँ पे अपना बॉयलरप्लेट कोड ले आएंगे, टाइटल में हम कर देंगे dropdown menu एंड अपने स्टाइल्स को लिंक कर लेंगे लिंक स्टाइल्स डॉट सी एस एस। अब अपनी स्क्रिप्ट को भी लिंक कर लेंगे स्क्रिप्ट और इसको हम सोर्स दे देंगे स्क्रिप्ट डॉट जे एस। इसको कर देंगे हम डेफर ताकि हमारे स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट हो हमारी H T M L document parse होने के बाद। बॉडी के अंदर चलते हैं, यहाँ पर अभी के लिए लिखते हैं dropdown menu, सेव करते हैं और हम गो लाइव पे क्लिक करेंगे और हमारी वेबसाइट यहाँ पे लाइव हो जाएगी। तो ये हमने किया लाइव सर्वर एक्सटेंशन को यूज़ करके, तो आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में और यहाँ पे कोड लिखते हैं। तो सबसे पहले मुझे एक डिव चाहिए जिसको मैं क्लास दूंगा dropdown. अब इस डिव के अंदर हम एक और डिव लेंगे जिसको हम क्लास देंगे सिलेक्ट। इस सिलेक्ट के अंदर एक स्पैन जिसको हम क्लास देते हैं सिलेक्टेड। तो हमारे dropdown menu में जो भी सिलेक्टेड होगा वो हमें यहाँ दिखाई देगा। तो यहाँ पे अभी के लिए कर देते हैं यूट्यूब। एक एरो शो होगा हमें, तो एक डिव लेते हैं, उसको हम क्लास दे देंगे कैरेट और इस डिव का हम कैरेट बनाएंगे, एरो बनाएंगे। इस डिव के बाहर चलते हैं और अनऑर्डर्ड लिस्ट ले लेंगे हम यहाँ पे, इसको क्लास दे देते हैं मेन्यू, इसके अंदर आएंगी लिस्ट आइटम्स। तो फर्स्ट लिस्ट आइटम कर देते हैं इंस्टाग्राम, सेकंड लिस्ट आइटम कर देते हैं ट्विटर, गिटहब एंड लास्ट में यूट्यूब। अब यूट्यूब हमारे पास सिलेक्टेड है तो इसमें क्लास होगी एक्टिव, इसे हमें एक्टिव दिखाना है। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे यूट्यूब दिख रहा है, Instagram, Twitter, GitHub and YouTube. अब हमें इन्हें स्टाइल्स देने हैं, तो चलते हैं अपने स्टाइल्स में। यहाँ पे सबसे पहले ऑल एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे, मार्जिन कर देंगे ज़ीरो, पैडिंग कर देंगे ज़ीरो, बॉक्स साइजिंग कर देंगे बॉर्डर बॉक्स, फॉन्ट फैमिली कर देंगे सैंस सेरिफ। बॉडी को स्टाइलिंग देते हैं, मिन हाइट कर देते हैं हंड्रेड वी एच, डिस्प्ले कर देंगे flex, align item center, justify content center, flex wrap कर देंगे रैप। सेव करते हैं तो आप देखें हमारे पास ये सब कुछ हमारे पास सेंटर में आ चुका है। बैकग्राउंड हमें ब्लैक रखना है बट अभी के लिए वाइट रखते हैं क्योंकि हमें देखना है कि सब क्या हो रहा है। इसके बाद आता है हमारा dropdown. तो dropdown को स्टाइलिंग देते हैं, मिन विड्थ देते हैं इसको फिफ्टीन ई एम, पोजीशन कर देंगे रिलेटिव, मार्जिन कर देंगे टू ई एम। सेव करते हैं तो ये स्टाइल्स भी हमारे पास लग चुके हैं। इसके बाद आता है हमारा सेलेक्ट, इसको हम बैकग्राउंड देते हैं two A two F three B, colour देते हैं वाइट, डिस्प्ले कर देते हैं फ्लेक्स, जस्टिफाई कंटेंट करेंगे स्पेस बिटवीन। स्पेस बिटवीन इसलिए क्योंकि हमारे पास एक साइड यूट्यूब आएगा, दूसरी साइड हमारा कैरेट आएगा और बीच में स्पेस आएगा जितना भी हमारे पास बचेगा। अलाइन आइटम्स सेंटर, बॉर्डर देते हैं two pixel, same colour, solid, border radius देते हैं zero point five E M, padding दे देंगे वन ई एम, कर्सर कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो ये हमारे पास बन चुका है। अब इस पे होवर करने पे हमारा कलर चेंज होना चाहिए, वो स्मूथली हो तो उसके लिए यहाँ पे लगाते हैं ट्रांजिशन ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड। यहाँ पे ले लेंगे अब डॉट सेलेक्ट होवर, यहाँ पे इसका बैकग्राउंड चेंज कर देंगे हम three two three seven four one. Save करते हैं। अगर मैं यहाँ पे होवर करूँ तो इसका बैकग्राउंड चेंज हो रहा है। अब हम यहाँ पे एक और क्लास ऐड करेंगे डॉट सेलेक्ट क्लिक्ड। अब ये क्लास हमने HTML में ऐड नहीं की हुई है, इस क्लास को हम ऐड करेंगे यूजिंग JavaScript. जैसे ही हम यहाँ पे अपने सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तब हम ये क्लास ऐड कर देंगे। तो इस क्लास ऐड होने पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे हम इसका बॉर्डर चेंज कर देंगे two pixel two six four eight nine A solid.
एंड बॉक्स शेडो भी लगा देंगे इस पर zero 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 point eight E M and same colour. Save करते हैं। अब इस क्लास जब जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये क्लास ऐड हो गई और यहाँ पे हमारे सिलेक्ट पे और ड्रॉप डाउन पे बॉर्डर आ जाएगा एंड बॉक्स शेडो आ जाएगी। इसके बाद हमें अपने कैरेट पे काम करना है, तो नीचे चलते हैं। यहाँ पे ले लेंगे कैरेट, विड्थ दे देंगे इसको ज़ीरो, हाइट दे देंगे ज़ीरो, बॉर्डर लेफ्ट कर देंगे five pixel, solid transparent, border right कर देंगे फाइव पिक्सल सॉलिड ट्रांसपेरेंट। इसके बाद बॉर्डर टॉप लगा देंगे six pixel solid and white. Save करते हैं तो आप देखें हमारा कैरेट और एरो बन चुका है। अब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे अपने सेलेक्ट पे और ड्रॉप डाउन पे तो ये कैरेट रोटेट होगा। तो वो भी स्मूथली रोटेट हो उसके लिए हम यहाँ पे लगाते हैं ट्रांजिशन 0.3 सेकेंड। अब यहाँ पे एक और क्लास ऐड करते हैं कैरेट रोटेट। इसमें इसको ट्रांसफॉर्म कर देंगे रोटेट 180 डिग्री। अब ये क्लास भी हमें JavaScript में ऐड करनी है। जब हम क्लिक करते हैं अपने ड्रॉप डाउन पे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा ये क्लास हम ऐड कर देंगे और हमारा कैरेट रोटेट हो जाएगा। अब इसके बाद आता है हमारा मेन्यू, जो कि नीचे यहाँ पे इंस्टाग्राम, ट्विटर, गिटहब, यूट्यूब है। इसको भी हम स्टाइलिंग देते हैं dot menu list style none, padding दे देंगे 0.2 E M, 0.5 E M, background दे देंगे 323741, बॉर्डर दे देंगे 1 pixel 363A43 and solid. इसके बाद box shadow 0, 0.5 E M, 1 E M, R G B A zero comma zero comma zero comma zero point two. Border radius लगा देंगे 0.5 ई एम, कलर दे देंगे nine F A five B five, position कर देंगे एब्सोल्यूट, टॉप से कर देंगे फोर ई एम, लेफ़्ट से कर देंगे फिफ्टी परसेंट, विड्थ कर देंगे हंड्रेड परसेंट, ट्रांसफॉर्म कर देंगे translate X minus fifty percent. Save करते हैं तो ये हमारे पास सब सही से आ रहा है। अब हमारी लिस्ट आइटम्स हैं तो लिस्ट आइटम्स को भी अब हमें स्टाइलिंग देनी है। तो यहाँ पे आएंगे हम dot menu L I, padding देते हैं zero point seven E M, zero point five E M, margin दे देंगे zero point three E M, zero, border radius लगा देंगे zero point five E M, cursor कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो अब ये भी हमारे पास सही से आ रहा है।
अब अगर हम अपनी वेबसाइट पे जाएं और इन लिस्ट आइटम्स पे होवर करते हैं तो हमें पता नहीं लग रहा हम किस आइटम पे होवर कर रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ पे आएंगे हम, यहाँ पे ऐड करेंगे dot menu L I hover. Hover करने पे इसका बैकग्राउंड कर देंगे हम two A two D three five. Save करते हैं। अगर हम अपनी वेबसाइट पे चलें, होवर कर रहे हैं तो हमें पता चल रहा है हम किस लिस्ट आइटम पे होवर कर रहे हैं। इसके बाद हमारे पास यूट्यूब एक्टिव है तो एक्टिव क्लास को भी स्टाइलिंग देते हैं, एक्टिव, इसका बैकग्राउंड कर देते हैं two three two four two A. Save करते हैं तो यहाँ पे यूट्यूब एक्टिव है, यूट्यूब ऊपर आ रहा है तो नीचे यूट्यूब एक्टिव हमारे पास आ रहा है। अगर हम होवर करें दूसरी लिस्ट आइटम पे तो हमें पता चल रहा है हम किस पे होवर कर रहे हैं। अब अपने बैकग्राउंड कलर कर देते हैं ब्लैक, बैकग्राउंड ब्लैक। सेव करते हैं तो अब हमें ज़्यादा सही से दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद हमें ये आइटम्स हमें पहले शो नहीं करनी, जब हम अपने ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हैं तभी हमें ये आइटम शो करनी है। तो उसके लिए हम एक और क्लास बनाएंगे डॉट मेन्यू ओपन एंड इसको भी ऐड करेंगे JavaScript के थ्रू जब हम क्लिक करेंगे अपने ड्रॉप डाउन पे। तो यहाँ पे हम इसका डिस्प्ले कर देंगे ब्लॉक, ओपेसिटी कर देंगे वन एंड हमारे पास ऊपर मेन्यू है। अब मेन्यू की ओपेसिटी कर देंगे हम ज़ीरो, डिस्प्ले कर देंगे नन, ट्रांजिशन कर देंगे zero point two second and Z index कर देंगे वन। सेव करते हैं तो अब हमें ये नहीं दिखाई दे रही। अभी क्लिक करेंगे तो अभी कुछ नहीं होगा क्योंकि हमने JavaScript में कुछ ऐड नहीं किया। अब चलते हैं अपनी स्क्रिप्ट डॉट जे एस में। यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट कर लेंगे const drop down equal to document dot query selector जो कि हमने क्लास दी थी dropdown. इसके बाद हमारे सिलेक्ट है जो कि हमारे डिव है, तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे const select equal to drop down dot query selector dot select. तो अब dropdown में जो हमारे पास सेलेक्ट है ये उसको सिलेक्ट कर लेगा। इसके बाद हम अपने कैरेट को सिलेक्ट कर लेते हैं, caret equal to drop down dot query selector dot caret. इसके बाद अपने मेन्यू को सिलेक्ट कर लेंगे, const menu equal to drop down dot query selector dot menu. इसके बाद हमारे ऑप्शंस हैं जो कि हमारे पास Instagram, GitHub, LinkedIn and YouTube हैं। तो अपने ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, const options equal to drop down dot query selector all use करेंगे क्योंकि हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन है, मेन्यू लिस्ट आइटम्स। इसके बाद कॉन्स्ट सिलेक्टेड जो कि हमारा यूट्यूब हमें शो हो रहा है equal to drop down dot query selector dot selected. अब हमारे सेलेक्ट पे जब क्लिक होगा तब हमें मेन्यू शो होना चाहिए, हमारा कैरेट रोटेट हो जाना चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पे लेते हैं select dot add event listener, यहाँ पे ऐड कर देते हैं क्लिक। तो क्लिक होने पे हमारे पास क्या हो, select dot class list dot toggle कर देंगे हम सेलेक्ट क्लिक्ड को। इसके बाद कैरेट को भी हमें रोटेट करना है, caret dot class list dot toggle, अपनी क्लास को टॉगल कर रहे हैं, कौन सी क्लास को, कैरेट रोटेट। एंड लास्ट में हमें अपना मेन्यू शो करना है, menu dot class list dot toggle, और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे मेन्यू ओपन। तो मेन्यू ओपन हमारा टॉगल हो गया, मेन्यू दिखेगा जब हम क्लिक करेंगे, फिर से क्लिक करेंगे तो मेन्यू हाइड हो जाएगा। सेव करते हैं और अपने वेबसाइट पे चलते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमें मेन्यू शो हो रहा है, फिर से क्लिक करते हैं तो मेन्यू हाइड हो गया।
एंड आप देखेंगे हमारा एक कैरेट भी रोटेट हो रहा है एंड हमारा जो सिलेक्ट है इसके पीछे बॉक्स शेडो आ रही है एंड इसका बॉर्डर चेंज हो रहा है। तो हम ये तीन क्लास टॉगल कर रहे हैं एंड ये तीन क्लास हमारे पास ये हैं। एक है मेन्यू ओपन, तो डिस्प्ले ब्लॉक हो जाता है, ओपेसिटी वन हो जाती है, इसलिए हमें ये मेन्यू दिखाई दे रहा है।
एंड इसके ऊपर चलते हैं तो कैरेट रोटेट, इसको हमने रोटेट कर दिया 180 डिग्री, इसलिए ये क्लास हमारे पास टॉगल हो रही है, इसलिए हमारे पास ये कैरेट रोटेट हो रहा है। एंड लास्ट में सेलेक्ट क्लिक है, बॉर्डर लग रहा है एंड बॉक्स शेडो लग रही है, जो कि हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। क्लिक करते हैं तो हट जाती है, फिर से क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये सेलेक्ट की क्लास लग गई। अब इस पर बॉर्डर लग गया एंड बॉक्स शेडो लग गई। अब अगर हम अपनी लिस्ट आइटम पे क्लिक कर रहे हैं तो अभी कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि जब हम क्लिक करेंगे इंस्टाग्राम पे तो यहाँ पे सिलेक्टेड में आ जाना चाहिए इंस्टाग्राम एंड यहाँ पे भी एक्टिव हो जाना चाहिए इंस्टाग्राम। तो उसके लिए हम अपने कोड में चलते हैं, यहाँ पे ले लेंगे options dot for each option and इसके अंदर ले लेंगे option dot add event listener. जब किसी ऑप्शन पे क्लिक होता है तो हमारे पास क्या हो, तो उसके लिए यहाँ पे लेते हैं फंक्शन, यहाँ पे ले लेंगे selected dot inner text equal to कर देंगे ऑप्शन डॉट इनर टेक्स्ट। तो जिस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, जैसे इंस्टाग्राम पे क्लिक किया तो इनर टेक्स्ट जिसका इंस्टाग्राम है तो हमारे सिलेक्टेड का भी इनर टेक्स्ट इंस्टाग्राम हो जाएगा। इसके बाद हमें अपनी सेलेक्ट डॉट क्लास लिस्ट से रिमूव कर देना है सेलेक्ट क्लिक्ड। ऐसे ही कैरेट डॉट क्लास लिस्ट से रिमूव कर देंगे हम कैरेट रोटेट। एंड लास्ट में menu dot class list dot remove कर देंगे मेन्यू ओपन, क्योंकि अगर हम हमने अपनी ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया तो ये सब कुछ हमारे पास बंद होना चाहिए। सेव करते हैं, क्लिक करते हैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पे क्लिक किया तो हमारा इंस्टाग्राम यहाँ पे आ गया सेलेक्ट क्लिक में एंड हमारे ड्रॉप डाउन भी क्लोज हो गया, हमारी ये क्लास रिमूव हो गई। बट यहाँ पे एक्टिव क्लास में हमारे पास इंस्टाग्राम नहीं आया, तो उसके लिए यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा options dot for each option option dot class list dot remove active and हम ऐड कर देंगे अपनी एक्टिव क्लास जो हमारा सिलेक्टेड ऑप्शन होगा, option dot class list dot add active.
सेव करते हैं। अब अगर हम यहाँ पे अपने dropdown पे क्लिक करेंगे तो हमारी आइटम शो हो गई। इंस्टाग्राम पे क्लिक किया तो इंस्टाग्राम आ गया हमारा सिलेक्टेड में एंड नीचे भी हमारे पास एक्टिव में इंस्टाग्राम शो हो रहा है। ट्विटर पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास सिलेक्टेड में ट्विटर आ गया, क्योंकि हमने यहाँ पे लगाया selected dot inner text option dot inner text. तो जिस ऑप्शन पे हम क्लिक कर रहे हैं वो ऑप्शन हमारे पास सिलेक्टेड में आ रहा है एंड नीचे option dot class list dot add में एक्टिव क्लास ऐड हो रही है। तो जिस ऑप्शन पे क्लिक करें उसमें हमारे पास ऐड हो रही है एक्टिव क्लास और बाकी जगह से हम रिमूव कर दे रहे हैं अपनी एक्टिव क्लास को। फिर से क्लिक करते हैं, गिटहब पे क्लिक करेंगे तो हमारा सिलेक्टेड में आ गया गिटहब एंड नीचे भी हमारे पास एक्टिव क्लास होगी गिटहब, लास्ट में यूट्यूब।
अब एक बार हम इसे फुल स्क्रीन में देख लेते हैं। तो फुल स्क्रीन में हमारा dropdown menu कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है एंड हमारे पास वर्क भी सही से कर रहा है। तो हमारे dropdown menu कंप्लीट हो चुका है using H T M L, C S S and JavaScript. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट कीजिए। इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.